असलानेकुम नाजरीन, गुड आफटनोन, वेलकम टू पूट डाइरीज, मैं हुजारनक से दुबा आपके सामने हाजर एक और ने एपिसोड के साथ, मज़िदार रेसिपीस के साथ, आज हम कौन सा हलवा बनाने जा रहे हैं जनाब, आज हम पंकिन का हलवा बनाएंगे, ला लिखिएगा, सीखिएगा, वनाईएगा, ट्राइ करिएगा, और जैसे मैंने ये कुर्ता पहना है, वैसे ही दस्तकार का कुर्ता आपके लिए भी है, as a gift from our show, तो अगर आपको जीतना है, तो आपने मुझे बताना है, कि लाल कद्दू से और हम क्या चीज़ें बना सकते है बहुत सारी चीज़ें आप बना सकते हैं, यह जरूर बताइए मुझे 8881 पर SMS करके, यानि अपने फोन से आपने एक मैसेज भेजना है, 8881 इस नमबर पे ठीक है, और पंकिन से लाल कद्दू से क्या-क्या बनता है, वो आप लिखिएगा, इसके इलावा हमारे पास डिलक वेजटीबल स्लाइसर है, इनेक्स की तरफ से वो भी आप जीत सकते हैं, तो आपने मुझे जल्दी से यह मैसेज करके बताना है, अब पंकिन के हलवे के लिए मैने क्या करना है, देखें मेरे पास यहां एक दार्चीनी की स्टिक थी, जिसको मैने इसके साथ पका लिया था पंकिन के साथ और पानी के साथ, पंकिन यानि लाल कदू, इसको हमें ब्लेंडर में डाल के ब्लेंड कर देना है, अगर सॉफ्ट होगा तो आप इसको मैश अप भी कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है, ठीक है तो पंकिन को, पानी को और दार्चीनी को साथ पका लेना है, जब यह नघ नरम हो जाए तो इसको पानी में से निकाल दीजेगा और इस तरह आप इसको अलग कर दीजेगा फिर आप घी ले या मक्षन ले उसको आप घरम कर दीजिए उसमें यह पमकिन डाल की उसको पका लीजे उसके बाद जब यह गाड़ा सा हो जाए तरह 10-11 मिनट तो मेरे पास यहां इस तरह की थाल है, बहुत सारे हलवे आप ऐसे थालों में निकाल सकते हैं, फ्लैट प्लैटर्स में, फिर उसके आप पीसिस भी आराम से काट सकते हैं, whatever you have in the house, किसी भी चीज को इस्तमाल करिएगा, इस तरह की चोटे कटोरे होते हैं, उसमें निकाल सकते हैं Anything you want to use, anything you have, उसी का इस्तमाल करें, खास जाके कोई खरीदने की जरूरत नहीं है, ठीक है, फिर उसको हम डेकोरेट किस चीज के साथ करेंगे, मेरे पास यहां किश्मिश है, और बादाम है, और खोपरा जाएगा, यह नारियल जो ब्राउन वाला, हार्ट शेल वाला नारिय पहले में क्या करूंगी में इसको मैश अप करके ना, दार्चीनी की स्टिक भी इसी में डाल दूंगी और फिर हम इसको ऐसे, मैं तिक मैं मैं मैश कर देती हूं इसमें, जस लेट इट बी नाईसन स्मूथ पहले में, पानी को ठीक है, जितने कम पानी में आप इसको स्टीम में वो भी कर सकते हैं, सिर्फ स्टीम भी कर सकते हैं, इससे क्या होगा कि बहुत अच्छा ये स्मूथ प्यूरे हो जाएगा, पानी फैंकियेगा ने, अगर ये गारा होगा तो यू माइट नीद दे वाटर, उपर नीचे कर दिजे, तो ने ने, आपके यूरे ले लेते हैं, थोड़ा सा घी हम रखेंगे ज़स्त तो फ्राइग दिस, थोड़ा सा घी आप इसमें, निकाल दीजिए, पानी और दारचीनी की स्टिक को आपने पका लिया जब ढरम हो गया तो आपने इसको ड्रेन कर दिया ब्लेंड कर दीजेगा घी या मक्षन आप गरम करिएगा उसमें आप ये पंकिन का फ्योरे डाल दीजेगा और उसको पकने दीजेगा एक छीनी डालीएगा उसके बाद आप उसको बस डेक्वरेशन के लीए जो भी आपको चीजेग नब्ग кажते हैं टिके जिया उसके लिए मैं क्या करती हूँ कि मैं एक सिंडिय। ही डाल देती हूँ यहां विद दे मनेन असरे वन टेबसुन जatना घी खाने से पहले आप दार्चीनी की स्टेक निकाल सकते हैं. यह पंकिन प्यूरे आपको कैन में भी मिलता है, जब पंकिन नहीं हो सीजन में तो आप कर सकते हैं, लेकिन पंकिन तो मेरा ख्याले होता ही है all the time in season. और यह लाल कद्दू से हम लोग तो बहुत सारी चीजें बनाते हैं, आप लोग क्या बनाते हैं, जल्दी से 8881 पर मेसेज करके हमें बताइए, आके आप जीत सकें, तस्तकार का यह जैसे मैंने कुर्टा पहना है, वैसे बहुत अच्छा कुर्टा है, और इसके इलावा आप के पास है, अच्छी तरह आपने घी में इसको पकने के लिए छोड़ देना है, ठीक है, अब यहां भी हम पुड़ा सा घी अलग से घरम करेंगे, जस्ट आप टेबल स्पून, उसमें आप बादाम फ्राइ कर लीजिए, किश्मिश फ्राइ कर लीजिए, यह भून के रख द बनते हैं, ठीक है, जब तक मैं इसको कर रही हूँ, बून रही हूँ, ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है, आपने कहीं नहीं जाना है, हमारे साथ रहिए, देखते रहिए, फूड डाइरी is only on Masala TV, और अगर आपने जीतना है, अनिक्स की तरफ से गिफ्ट हैंपर और अनिक्स अनिक्स की तरफ से अनिक्स की तरफ से खाएंपर उणने के तरफ से जब रहा हुआ है, हलो, जी, वेलकम बैक, यह देखे, मैंने क्या किया, मैंने 1 तेबल स्पून घी गरम करके यहा, किश्मिष को तल दिया, अलग से निकाल किया, और पिर चॉपकियों बादामों को तल फिर ये एक से दो चमच खोपरा जो है उसको भी हमने तल दिया घी में और सब चीजों को आपने अलग ऐसे करके निकाल दिया ठीक है जनाब हो गया ये सब कुछ अब इसको आप ठंडा करिये चब तक हम हलवा बनाते हैं इस हलवे में टाइम लगेगा पिकुस काफी सारा जो है जाप उसको बहुत कम बानी में आप अभ -क बेंडर में अज जीगा रिम एपम बना सकते हैं अगर नि छिए कर रहें तो फिर एक सो पचास घ्राम चीनी यूज कर येगा हो चार चम्छे इंड की होना चाहिए ऑन और थीक हैब इसमें हम दा commitment खोप रहेँ हैं आप आप और चीनी से हमेशा में हलवा बनाती हूं, खाने से पहले आप दार्चीनी की स्टेकस में से निकाल सकते हैं, अब इसको और मजीद आपको पकने के लिए छोड़ देना है, लेकिन याद रखिएगा कि जब भी हम हलवा बनाते हैं, चीनी डालते हैं, चीनी जब पक जाती है, क हम डीप्राइ करेंगे और फिर इसको हम एक मज़िदार से सौस में बनाके हनी चिली ड्राइ चिकन बनाएंगे, ठीक है, शेहत से बुलकुर अच्छा कोट हो जाएगा, उसके बाद हम स्टर फ्राइड नूडल्स बनाएंगे, जैसे कल मैंने आपको बनाना सिखाया था, च जी, क्या हाले हैं? क्या है, सूप भी बनता है, ठीक है, और कोच? और पंकिन से कटलेट सूप, और चले है, ठीक है, कोई बात भी, हमने नोट कर दिया है, जवाब, थैंक यू सो मज, थैंक यू, जी, थैंक यू सो मज, खुदा आफिस, ओके जी, चिकन को हमें किस चीज के साथ मारिनेट करना आदा किलो चिकन है, इसमें हम थोड़ा असा बराय नाम नमक डालेंगे, ठीक है, थोड़ी सी हम इसमें चीनी डालेंगे, थोड़ी सी, मतला इसको बीटा नी हो जाएगा, डॉंवरी, ठीक है, जी, और इसमें हम डालेंगे, तोण अर्चार, नमक, peso असा, तोड़ा की और तो आपको नहीं करना है रहने दीजेगा अच्छा साब बदाम का भी ब्राउन कलर हो जाएगा तो आप उसको ऐसे ही प्रेजेंट करिएगा अगर आपको इसमें जाफरान का फ्लेवर नहीं पसंद और आप नहीं खाते हैं तो आप उसमें रोज वाटर डालिएगा ठीक है बड़े बुड़न स्पून से हिलाते रहिएगा ताकि थोड़ा सा गाड़ा हो जाए पंकिन में बहुत पानी होता है तो हमने इसमें बहुत कम पानी डालना आप बेशक स्टीमर में डाल कि उसको स्टीम कर दीजें बॉil ना करें ठीक है और घी उपर आ रहा है आपको नज स्टीमर में इसमें कर देना है और इसके बाद फिर हम क्या करेंगे इसको निकाल के निथार के एक तरफ रख लेंगे चन्नी में सौस के लिए हम सारी चीजें मिक्स करेंगे मैं इसमें कर लों सौस ए समय और शौस होरासा फिल अपर पहर्य ओल ऑल यॉवल बहतरीन ओल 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 है अब ट्रेसिंग्स आं साल्द के लिए आपको नजर आ रहा है कि ये वाला हूम् यूज़ करते हैं एक्स्ट्रा वर्जिन ओल और जो आम हम खाना बनाते हैं उसमें करते हैं में यह वाला यूस करती हूं, उसमें आप डेसी खाने भी बना सकते हैं, ठीक है? And of course, we've got lock and lock on our show today. So, sauce की bottles हैं, food containers हैं, कांच के हैं, plastic के हैं, airtight dabbe हैं और ये बोरो सिलिकेट के, lock and lock के oven glassware है, जो आप microwave में और oven में आप रख सकते हैं. मैं इसको यहां shift कर देती हूं, because it's splattering a lot, मुझे अभी यह करना है. This will take some time, ठीक है? यह याद रखिएगा. कल मैं गाजर कहलवा और सुजी कहलवा बना रही हूं, मैं स्टाइल, और मैं चिकन और स्पिनिच की ब्रेड बनाऊंगी, पफ पिस्ट्री के साथ ब्रेड बनाएंगे, देखिएगा, जरूर बहुत मज़ेदार बनती है, और आज लज़दफ में आप चांप फ्राइ और चपली कबाब पांच बजे लाइब देख सकते हैं. अच्छा जी, अब इसमें हम तेल गरम करेंगे, पहले हम यह बना लेते हैं, सौस इसका बना लेते हैं, डीफ ट्राइ तो हम बाद में करते रहेंगे, तरह थोड़ा सा चिकन मैरिनेट तब तक हो जाएं, अगर आपको दस्तकार के कुड़ते जीतने हैं, और आप अब कॉलर से बाद करते हैं, जी हलो, हलो हलो, कहां गई कॉलर? अलो अस्त्रामालेकूं जर्णकभा जी, कैसी हैं आप? जी मैं ठीक हूँ, शुक्रिया फर्माइए आपकी आवाज नहीं आ रही है, थोड़ी सी आ रही है थोड़ी सी हूँ ना इसलिए थोड़ी सी आवाज आ रही है आपका शुक्र बहुत अशा है, मैं स्योक्ते देखती हूं, आप की रेषी भी ट्रायकर की रेषी हूं, बहुत अश्ची बनती है जर्णकभा जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, थैंक यू जी ओके यहां आपने लैसन को हलका सा सौटे कर दिया, उसमें आप चीजें डालना शुरू करिये, मतलब अदरक लैसन इस तरहां चौप अप कर दीजिए, एसलाइस में काट के रख दीजिए, उसमें फिर आप एक प्याज डाल दीजिए, जो आपने इस तरहां के क्यूब में काटा हो, ओके, इसको आप सोटे करिये, यह ड्राय है, बहुत सॉसी नही 사ves नहीं होगा, फिर इसमें आप थोड़सी चीणी डाले और थोडा संनल नमक, ठीक है, अच्छा, फिर आप इसमें डालिये, सोया साउस, बिएन बढ कर दोगे यह, है, है, अच्छा जी और क्या हुआ ये हराफ्यास डाल देते हैं फिर ये मिर्चे चाक करके इस तरह मैंने रखी है यह चली जाएंगी और हम शहर्ट डाल देंगे बस ठीक है क्या-क्या डाला मैंने देखे चिकन में मैंने नमक डाला, सोया सॉस डाला, अंडा, थोड़ी सी चीनी और कॉन फलार और उसको आपने मैरिनेट करके छोड़ दिया, फिर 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 बेरी ओलिव ऑलिव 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 हम डालेंगे और डीप फ्राय कर देंगे, एक एक पीस अलग-अलग फिर उसको डिथार देंगे, फिर हमने सॉस के लिए बहुत फोड़ा सा फिलोप बेरी ओलिव ऑलिव ऑलिव रखा, उसमें लैसन और प्यास डाला, अद्रक डाली, फिर इसमें हमने हरी मिर्चें डाली, नमक चीनी और सोया सॉस डाला, ठीक है, सब कुछ हो गया, अब एन में आप इसमें डालेंगे, ये शहद, और जब ये चिकन के पीसिस हो जाएंगे, तो चिकन इसमें जाएगा, बस, ड़न, ये बस, ये इसका सॉस हो गया, जो ड्राइ ड्राइ होगा, तो इसको हम मिक्स करके, बस बंद करके, चूला हटा देंगे, ठीक है, आब हम एक और पैन ब्रेक की तरफ चलेंगे, डीप फ्राइ करने के लिए फिलो पेरी ओलिव ऑले ले ले लेंगे, और एक एक पीस इंडिविजुली चिकन का फ्राइ करेंगे, और ये हल्वा देखें, ये साइड छोड़ चुका है, और ये अल्मोस्ट डान है, अब ये याद रखिएगा, क इनिक्स की तरफ से अगर आपको जीतना है, तो 8881 पे आप मुझे SMS करके अपने फोन से बताएंगे, कि लाल कदू से हम क्या-क्या चीजे बनाते हैं, मसाला एवरी लिखेगा, अपना नाम, शेहर का नाम, NIC कार्ड नमबर, यानि अपना ID कार्ड नमबर जरू लिखेगा, ब्रेक ब्रेक ब्रेक, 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 जी वेलकम बैक, फिलो बबेरी ओलिव ओल गरम कर दिया था, उसमें एक चिकन कपीस उठा के हम डाल चुके हैं, फ्राइ करने के लिए, सॉस जो भी ड्राइ सॉस है, चिलीज के साथ वो बनाके, रख दिया है, उसमें हम फिर ये चिकन को मिक्स करेंगे, that's it, ठीक है, और हम इसको रखेंगे नूडल्स पे जो हम स्टर फ्राइ करेंगे, प्लेन बॉल नूडल्स नहीं रखेंगे, हल्वा जो है वो यहां मैना निकाल दिया है, दोनों कटेरों, कटेरों में, और हमने और फिर इस पे हम बदाम चिड़केंगे, ठोड़े से फ्राइ किये हुए, और फिर हम किशमिश डाल देंगे, तो ये च्छारा चुप जाएगा, तो क्या करूँ मैं, ऐसे करते हैं, नजर आ रहा है के सॉरी, I didn't ask कि नजर आ रहा है के नहीं, और फोड़ी थोड़ी किशमिश इदर उदर, वहां यहां, ऐसे वैसे, ठीक है जनाब, गर्मा गरम, मज़दार सा, हल्वा, रेड़ी, तो गो अन ठेला, वेरी होट, बहुत गरम, ऐसे नहीं उठा सकते, यहाओ, अन यहाओ, टिक है जी, ट्राय करिये का जरूर, ओके जी, दस्तकार का गिफ्ट है, इनिक्स का गिफ्ट है, किस-को जीतना है, ट्रिपल एट वन पे, SMS करिए, बताइए, लाल कद्दू से और क्या-क्या चीज़ें आप बना सकते हैं मसाला FD लिखेगा, अपना नाम, शेहर का नाम, NIC कार्ड नमबर ज़रूर लिखेगा अब ये जो है ना, एग नूडल्स मैंने बॉइल कर दिये थे पानी में, फिलो पर बेरी ऑलिव ओल और नमक डाल के अब हम तिलका तेल डालेंगे, फिर इसमें हम सोया सॉस और अदरक डालें, लैसन डालें, whatever सबजियों में मैं हरा प्यास डालूंगी, और गाजर, एक कॉलर हैं उनसे बात करते हैं, हलो हलो असलाम अलेकों, जी वालेकों मस्सलाम कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आपके सामने, फरमाईए मैंने आपको स्वाब का जवाब देना है? जी जरूर हल्वे की खीर बन या तेक है कदू की और हल्वा बनता है, जी जरूर बनता है, ठीक है मैं इस टाइम काल किया, मुझी आपका प्रोग्राम बोट अच्छा लगता है खशाम दीद हमारे शो में इसी तरह हमारे साथ रहिएगा, कॉल करते रहिएगा, बना जरूर ट्राय करिएगा, ठीक है, थैंक यू सो मच, आपको पता है, मैं एक लाल कदू और जिंगे की रेसिपी बहुत अच्छी बनाती हूं, पार्टिया टाइप, पार्सी स्टाइल, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है वोई चीजे हैं, मेरा क्याल मैंने बनाना सिखाया भी है आप लोगों को, लाल कदू जिंगं के साथ, उसमें आप मचली नी डाल सकते हैं, उसमें आप जिंगे डाल सकते हैं, और ऐसल पता भी नी चलता है, जिसको नहीं पसंद, इस सबजी को नहीं लोग खाते हैं, जरा तो आप छुपा के खिला दीजिए, टमाटर के सालन में पता भी नहीं चलेगा सालन की रेसिपी, सबजी की रेसिपी जरा रिच बनाता है उसको बस ये चिकन के पीसिज अलग अलग लेके ज्रादा ओर कर दीजेगा प्लीज और चिकन फ्राय हो जाए फिर आप इसको इस पैन में डालते जाएगा मिक्स कर पर प्रिजेट करेंगे प्लाटर पर शेसाथ नूडल Sc tiếp को रखार ले motivate जलों क्या शुक्त करेंगे हम parler ready जी वालेकुम अस्सलाम, कैसी है आप, मैं ठीक हूँ, शुक्रिया जी आप सुनाएं, जी मैं भी ठीक हूँ, आपके क्विस्टिन का अंसर दूँ, जी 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 जरूर दें, ये जो है ना आप मुपुचाई से पेखे का हल्लौा कंदु को बनता है, पंपकिन का, इसको गो जी जी बिलकुल, बहुत शुक्रिया, ठीक है, ठीक है, और कुछ कहना है, यी बास से आपका अंसर देना था, जी बस, थैंक यू, थैंक यू सो माच, आपने कॉल की, अब फिलपबैरी ओलिव ओल दाला हमने, तिलका तेल इसमें डाला, फिर आपने कोई भी जो भी सबजी दालनी हो पहले, नormally हम इसको गरम होने देते हैं, फिर अधरक शामिल कर देंगे, गाजर डाल देंगे, अब शिमला मिर्च, मतर, खुछ भी डाल सकते हैं, हरा प्यास काफी सारा जाएगा, फिर इसमें ऑइस्टर सॉस, सोया सॉस जाएगा, ये क्या है, अन्नोन पाउडर जाते हैं, हर जगा उड़ड़ा है तेल, इसमें आप अधरक शामिल कर दीजिए, भून लीजिए, फिर आप इसमें गाजर डाल दीजिए, जो सबजी जादा तेर पके जैसे कि शिमला मिर्च वगेरा हो पहले वो जाता है, ठीक है, then हरा प्यार, मिक्स, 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 उइस्टर सॉस, और सोया सॉस, कम-कम डालिएगा, मिनमक वमक नहीं डाल रही है, बिल्कुल भी ठीक है, और फिर जो बॉइल नूडल्स है, बो जाएंगे, और मिक्स कर देना है, सब कुछ, मज़दार से आपके वेजटेबल स्टर फ्राइड नूडल्स हो गए, ओहो, चिकन भी तो डालना है, देखे न मुझे, मैं समझी, मैंने डाल दिया है, कचुला बन कर देते हैं, वरना जल्दी से वह चिकन बहुत काला हो जाएगा, कीप फ्राइग दे चिकन, चान लीजिए, जी, ब्रेक, की जी, ब्रेक ग्यजिए, ब्रेक ब्रेक जी, हो जी तेक covered. जी वेलकम बैक, लास्ट बैच चिकन का फ्राय हो चुका है, इसको आप निकाल दीजिए, थोड़ी देर ज़रा रखिए उसको छनी में ताके एक्सेस तेल इसका निकल जाए, फिर आप वो सॉस और सबजीयों के साथ इसको मिक्स करिएगा, लेकिन जैसे मिन आपका था, इसको अधरा चिकन ठीक है, इसमें जादा कोई सॉस वास वो नहीं है, इस नुट सॉसी, इस जाए यह प्रिडाप पूरा आपक निसमें मिक्स कर दिया इस तरहा चिकन को और पिर आप उक्याद से मिक्स कर दीजिए ता कै हनी अगर इस पेज मिक्स पी हो जाए स्वेयो सॉया साथ वगरण चिली ज़र और तम गख फिर थोड़ा साप चाहे को मैरिनेट कैसे किया थोड़ासा नमक थोड़ी सी चीनी एक अंडा थोड़ासा कॉन फ्लार और सोया सॉस डाल के 10-15 मिनिट छोड़ दीजेगा फिलिप बैरी ओलिव ओलिव मैंने डीप फ्राय करने के लिए स्वास पैन में घरम कर दिया उसमें मैंने चिकन के पीसिस डाल द कुछ लोगों को नहीं पसंटो निकाल दीजेगा खाते वक्त थोड़ासा सोया सॉस नमक चीनी गया है और इसमें एन में हमने शहर डाला है तो इस यॉर ड्राय चिली चिकन हनी वाला फ्लेवर का स्टर फ्राइड नूडल्स के लिए मैंने क्या किया था एक बड़ा किया एक पैन में उसमें अध्रक डाली चॉप करके हरा प्यास डाला गाजर डाला तिल का तेल था और रेगिलर यह हमारा और फिल पर बैरी ओल ऑल था ऑई सोया सॉस स्टर फ्राइ कर दीजिए नूडल्स डाल दीजिए और बस चटपत मिक्स करके पॉरन सर्फ कर दीजेग है जिए था बुप attribute फेलिजी वालेकुम अस-स-लम आप मैं चीक हूं आपके सामने आप का सी हैं आप था शुक्रूर करेंगी मार्चल ना बहुत जेगोररम मैंने फरस्ता इंकाल किया की प्रोग्रममि ए ठैग्यू थाँ सोमैश지만 फॉरम जार रहा रहा तो आपका तो आप जिंगो में भी इस पैस्टों आलोता है ठीक है, ओके, नोट कर दिया है जवाब, बहुत शुक्रिया थांक्यू सो माच, अलाहाफिस जी अलाहाफिस दस्तकार की तरफ से जैसे मैंने कुर्ता पहना है, वैसे आपके लिए भी कुर्ते हैं अगर आपको जीतना है, पूरा हफता हम एक एक कुर्ता दे रहे हैं कॉलर्स को, व्यूर्स को, हमारे फैंस को और बिग थैंक्यू तो फाजिया और दस्तकार उसके इलावा हम आपको दे रहे हैं आज एनिक्स की तरफ से डिलक्स वेजटबल स्लाइस तो अगर आपको जीतना है, तो जल्दी से 8881 पर SMS करके बता दीजी अपने फोन से मुझे कि लाल कद्दू से हम क्या-क्या चीजे बना सकते हैं, ठीक है, मसाला FD लिखिएगा अपना नाम, शेहर का नाम, NIC Card Number यानि ID Card Number ज़रूर लिखिएगा ऐसे करते हैं, एक और हम ब्रेक पे चलते हैं, जरा क्लीन अप करते हैं, प्लैटर पे निकालते हैं चिली शिकन को और आप देखते रही हमारा शो हनी चिली ड्राय चिकन अच्जा चिकन ब्रेस्ट स्लाइस आधा किलो नमक आधा चैका चमचा, सोगा सांस एक खाने का चमचा, चीनी एक चैका चमचा, पॉन फ्लार तो खाने की चमचे, अंडा एक अदर तेल फ्राइंग के लिए दीगर अज़सा, प्यास के क्यूबस 2 अदत, हरे मिर्चे क्यूबस कट 6-8 अदत, तेल एक खाने का चमचा, कुटा लहसन एक खाने का चमचा, अधरक स्लाइस एक टूकड़ा, चीनी एक चैक चमचा, सोया सॉस एक खाने का चमचा, शहद 2 खाने के चमचे, नमक हस पे चिकन को नमक, सोया सॉस, चीनी, अंडा और कॉर्ण फ्लार के साथ मारिनेट करके एक तरफ रख दे, अब तेल गरम करके चिकन को भून कर एक तरफ रखे, उसके बाद चटनी के लिए तेल गरम करके इसमें कुटा लेसन और अधरक स्लाइस डाल कर बूनी चुकन के फिर इसमें प्यास, हरी मिर्च, नमक, चीनी और सोया सॉस डाल कर मिक्स करें, आखिर में शहत शामिल करके अच्छी तरह मिक्स कर लें इस्टर फ्राइड नोडल्स अच्सा, चाइनीज नोडल्स आधर पकेट, अधरक एक टुकड़ा, हरी प्यास एक अदद, गाजर एक अदद, तिल का तेल, तीन खाने के चमचे, उस्टर सॉस तीन खाने के चमचे, सोया सॉस तीन खाने के चमचे, तरकीब पानी में नमक डालकर नोडल्स को बालें और चान कर एक तफ रख दें अब तेल गर्म करके अदरक गाजर और हरी प्यास डालकर तेज आंच पर पकाएं और नोडल्स शामल करके चंद मिरट पकाएं फिर इसमें उस्टर सास और सोया सास डाल कर नोडल्स को कोट कर लें आखिर में से हनी चुली चिकन के साथ साफ करें पंप किन हलवा अर्ज़ा कद्दू 1 किलो दारचीनी डियर टुकड़ा पानी 150 मिली लिटर चीनी 150 ग्राम मक्खन या घी 4 खानी के चमचे किशमिश 50 ग्राम नारियल कद्दू कश रोस्टेट 2 खानी के चमचे बदाम फलेक्स एंड रोस्टेट 2 खानी के चमचे तरकीब कद्दू पानी और दारचीनी को पका ले यहां तक के कद्दू गल जाए अब इसे चान कर मेश कर लें इसके बाद मक्खन और घी गर्म करके कद्दू को पकाएं और 10 मिनट चमचा चलाते रहें यहां तक के कद्दू की प्यूरी गाड़ी और डार्क हो जाए अब चीनी डालकर मसलसल चमचा चलाते रहें और हलवा इतना भूने कि इसका अंबर रंग आना शुरू हो जाए फिर से सर्विंग डिश में निकाल कर किश्मिश नारियल और बादाम से गानिश करके गर्म गर्म सर्फ करें जी वेलकम बैक उमे बनीन जीती हैं मिया चन्नू से इनेक्स का गिफ्ट हैंपर वेरी नाइस नेम उम्मे बनीन और दस्तकार के जो कप्रे हैं मिस्स कामरान हैदराबाद से आप लोग दोनों तीनों रेसिपी इन फाक देख चुके हैं मैंने जो बनाया था स्टर फ्राइड नूडल्स है ये सबजियों के साथ आप इसमें चिकन डालें प्राउंस डालें एक डालें कुछ भी डालें ठीक है और ये है ड्राइ हनी चिली चिकन ठीक है चिली मैंने काट के नहीं रखें सजावट के लिए मैंने रखें अगर आप खाते हैं मिर्ची चाहिए आपको तो फिर एकाद मेरे चाप उसमें चौप करके भी स्टर फ्राइ कर दीजेगा और जो मैंने लाल कदू से हलवा बनाया है वो हमारे फुट डाइरी के रेरे पे आ चुका है चोटे-चोटे कटोरों में ट्राइ करिएगा बनाई आजकल हमारा सेट जरा आमने सामने है इसलिए जरा सब को मैं तंग करना चाहती हूं कि मैं सब को तंग करूं अइसे तो क्या है जिन्दीगी का मज़ा इसी में सब को तंग करते रहो हसाते रहो बोलते रहो ऐसी तरह है लाइफ बेरी शॉर्ट एन अन प्रिक्तिबल चलिये जी अब दीजिए मुझे और टीम फूद डाइरीस को इजाज़त जाते जाते याद रहे के मसाला है तो खाने में हैं मज़ा अलाहाफिस लाचे में, टू में बाते यादें, तासी ते हैं नाते हैं स्ब्स्राइब दोजाद रोकार्स देफंगे ।र में भी झाल झाल मजीद मज़दार रेसिपीज देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब का चैनल मसाला टीवी रेसिपीज